Hello friends, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो मीडियम साइज़ के फुल बाजू कार्डिगन को मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है, आज इसका ये पार्ट नंबर टू है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बैक पार्ट के हिसाब से फ्रंट के लेफ़्ट और राइट पार्ट में फंदे लेना, डिजाइन के साथ बटन पट्टी को बुनना और इसमें बटन होल बुनना सिखाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, ये इसका बैक पार्ट है। इसे मैंने पार्ट वन में बुनना सिखाया हुआ है। अगर आपने अभी तक इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो चैनल पर आप इसका पार्ट वन ज़रूर देख लीजिएगा। इसके बैक पार्ट में हमने लिए हैं 106 फंदे। ये जो डिजाइन इसमें बनाया गया है, इस डिजाइन को बनाने के लिए 13 के मल्टीपल प्लस दो फंदे लेने होते हैं, तो 106 फंदे में हमारा ये डिजाइन अच्छे से एडजस्ट हो गया है। अब जब हम इसके फ्रंट के लेफ़्ट और राइट पार्ट बनाएँगे तो जितने फंदे हमने बैक पार्ट में लिए हैं, पहले हम उसका हाफ करेंगे। 106 फंदे का जब हाफ करते हैं तो तिरपन फंदे एक पार्ट के और तिरपन फंदे एक पार्ट के होते हैं। अब इसमें हमें बटन पट्टी भी साथ के साथ बुननी है। तो तिरपन फंदे तो हमारे हो गए हैं बैक पार्ट के हिसाब से और पाँच फंदे हम बटन पट्टी के लिए एक्स्ट्रा डाल लेंगे, यानी एक पार्ट में हम इसमें 58 यानी अट्ठावन फंदे डाल लेंगे और दूसरे पार्ट में भी फिर हम 58 यानी अट्ठावन फंदे डाल लेंगे। अट्ठावन फंदे में से 10 फंदे की बटन पट्टी हो जाएगी और फिर जो हमारे 48 फंदे बच गए उसमें हम इस डिजाइन को एडजस्ट करेंगे। अब ये डिजाइन 13 के मल्टीपल प्लस दो फंदे से सेट होता है, लेकिन हमारे पास यहाँ पर फंदे हैं 48। तो 48 फंदे में देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक ये तेरह फंदे का डिजाइन हो जाता है, फिर यहाँ से यहाँ तक तेरह फंदे का, फिर यहाँ से यहाँ तक तेरह फंदे का। लेकिन हमारे फिर यहाँ पर जो एक्स्ट्रा फंदे बचते हैं उसमें हम ये आधा डिजाइन बना लेंगे। तो देखिए इस साइड भी हमने आधा डिजाइन बनाया हुआ है और इस साइड भी, दोनों पार्ट में अंतर सिर्फ इतना आएगा। एक पार्ट में तो जैसे हमने फंदे डाले हैं, ये धागा इस साइड पे है तो बटन पट्टी हमारी यहाँ लास्ट में आएगी। एक पार्ट में देखिए ये जो फंदे डाले हुए हैं ये धागा होता है, पट्टी यहाँ पर पहले आ जाएगी और आधा डिजाइन यहाँ लास्ट में आएगा। अंतर दोनों में सिर्फ इतना ही आएगा, बाकी बुनाई का तरीका बिल्कुल सेम होता है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने दोनों सिलाइयों में फंदे डाल लिए हैं। अट्ठावन फंदे इस सिलाई में डाले हैं और फंदे देखिए नॉर्मल डाले हैं और हल्के से लूज हाथ से आप इसमें फंदे डाल लीजिए, जिससे इसकी जो किनारी है ये एकदम अच्छी बन जाए। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से आप इसमें उल्टी बना लीजिए। तो इस टाइम पे देखिए दोनों पार्ट के लिए मैंने अट्ठावन अट्ठावन फंदे लिए हुए हैं और दोनों बिल्कुल इक्वल हैं। अब एक हमारा बनेगा इसका ये वाला पार्ट और एक बनेगा हमारा ये वाला पार्ट, यानी लेफ्ट और राइट।
तो देखिए इस पार्ट में हम जो बटन पट्टी बनाएंगे वो हम यहाँ पर बनाएंगे और इस वाले पार्ट में जो बनाएंगे हम यहाँ पर पहले बटन पट्टी बुनेंगे। तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो इसका पार्ट है ये राइट पार्ट है। तो राइट पार्ट जो आप बुनेंगी, जहाँ पर आपका ये वाला धागा आएगा, पहले आप 10 फंदे बटन पट्टी के बुन लीजिए और इस डिजाइन में उल्टे उल्टे फंदों की बटन पट्टी ही बहुत सुंदर लगती है, क्योंकि कुछ बहनों के कमेंट्स होते हैं कि क्या इसमें हम कोई और बटन पट्टी बना सकते हैं, लेकिन इस डिजाइन के अकॉर्डिंग ये वाली बटन पट्टी एकदम बेस्ट है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। तो ये देख लीजिए, ये इसका हम राइट पार्ट बना रहे हैं और राइट पार्ट में पहले आपने दस फंदे इस तरह से बटन पट्टी के बुन लेने हैं। फिर धागे को पीछे कीजिए, एक फंदा ऐसे सीधा बना लीजिए, धागे को अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर एक जाली बना देंगे। ये डिजाइन वैसे मैंने पार्ट वन में बुनना सिखाया हुआ है, लेकिन दोनों पार्ट में अब मैं आपको दोबारा से बुनकर दिखाऊंगी। सिर्फ चार सिलाइयों का डिजाइन है। दस फंदे पट्टी के हमने उल्टे बुन लिए, एक फंदा सीधा लपेट कर जाली बनाएंगे और अब चार फंदे उल्टे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और अब दो फंदे हम ये सीधे बना देंगे। बीच में तीन का एक किया है तो एक फंदा जाली से यहाँ पर बढ़ाया और एक हमने यहाँ पर बढ़ाया। फिर से देख लीजिए, धागा अपनी तरफ लाएंगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे और चार फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। अब तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर देखिए हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे क्योंकि तीन का एक कर दिया है और अब चार बुनेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे हम सीधे बुन देंगे। तो जो हमने तीन फंदे का एक बनाया तो दो फंदे कम होते हैं, एक जाली से यहाँ पर आ गया और एक जाली से यहाँ पर आ गया, तो फंदे हमारे साथ के साथ बराबर हो गए। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा हम उल्टा बुन देंगे। फिर चार फंदे उल्टे बनाने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए धागा अपनी तरफ है और दो फंदे हम यहाँ सीधे बुन देंगे। अब धागे को अपनी तरफ कीजिए, लपेट कर एक जाली बना दीजिए और चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। देखिए ये लास्ट में हम बना रहे हैं, यहाँ पर हमारी आधी डिब्बी बनेगी। इन दो फंदे के बाद हमने लपेट कर एक जाली बनाई है तो यहाँ फंदा हमारा बढ़ चुका है। तो चार उल्टे बुनेंगे और यहाँ पर अब हम दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारा आधी डिब्बी का डिजाइन बन रहा है। जाली हमने एक यहाँ पहले बना दी है, चार उल्टे बुनने के बाद दो का एक करेंगे तो एक फंदा यहाँ कम हो गया, जाली से एक वापस बढ़ गया। अब बच गए हमारे दो फंदे, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा बुन देंगे और एस स्टिच को उल्टा बना देंगे। तो इस तरीके से हमारा ये डिजाइन राइट पार्ट में एडजस्ट हो गया है। उल्टी साइड की सिलाई है और इस डिजाइन में उल्टी साइड से सारी सिलाइयाँ उल्टी बुननी होती हैं। तो धागे को अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ इस डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। चार सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इसके राइट पार्ट में ही मैंने बटन होल बनाए हैं। अब बटन होल आप पहला कितनी मतलब सिलाइयाँ बुनने के बाद बनाना चाहेंगी ये भी अपनी मर्जी होती है। मैंने इसमें देखिएगा ये दो सिलाइयाँ तो हमने जो उल्टी उल्टी बुनी थी वो वाली होती हैं फंदे डालने के बाद। उसके बाद दो, चार, छः और आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई तो नौवीं सिलाई पर इसमें मैंने बटन होल बनाया है। तो मैं आपको यहाँ पर ही बनाकर दिखा देती हूँ। आगे इसमें आपकी अपनी चॉइस होगी कि कितना बुनने के बाद आप पहला बटन होल बनाएंगे, लेकिन जैसे मैंने बनाया है वो मैं आपको इन्हीं सिलाइयों में बता देती हूँ। फिर आपने डिजाइन की तो यही चार सिलाइयाँ रिपीट करनी होंगी। बटन होल का गैप भी आप अपने हिसाब से इसमें रख सकती हैं, बाकी मैंने जो रखा है वो भी आपको नाप के बता दूंगी। तो ये देखिए यहाँ पर हम पहला बटन होल जब बनाएंगे तो दस फंदे की बटन पट्टी है, इसमें से एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये देखिएगा छः। बटन होल थोड़ा सा अंदर की तरफ होता है तो जो हम पट्टी फिर बंद करते हैं तो इसकी यहाँ से शेप अच्छी आती है, इस तरह से पट्टी खिंचती नहीं है। तो छः फंदे बुनने के बाद ये देखिए एक बार ऐसे धागा लपेट देंगे, फिर दोबारा से लपेट देंगे। दो बार मैंने धागा लपेटा है और यहाँ पर दो फंदे का एक फंदा हम बना देंगे और ये वाले जो फंदे हैं पट्टी के ये भी हमने बुन लिए। अब धागे को पीछे करेंगे और इस एक फंदे को यहाँ से सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। पहले हमें चार फंदे उल्टे बुने थे, लेकिन जब इसकी तीसरी सिलाई आती है तो चार फंदे यहाँ सीधे बुनने होते हैं। जाली यहाँ हर सीधी सिलाई पर ज़रूर बनानी पड़ेगी। धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और तीन फंदे का यहाँ पर देखिए ऐसे लेंगे और एक फंदा बना देंगे। फिर धागे को बैक साइड पर करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ करके और ये दो फंदे हम सीधे बुन देंगे। तो ये देखिएगा, ये वाला जो फंदा है यहाँ तक का, इसे छोड़कर ये तेरह फंदे का डिजाइन बनता है। इसी को बार बार रिपीट करना है और लास्ट में हमारी आधी डिब्बी बनती है। तो धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ ले आएंगे, तीन फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर से धागा पीछे और चार फंदे हम ये सीधे बनाएंगे। डिजाइन ये बहुत ही आसान है और लुक इसकी बहुत अच्छी आती है। धागा अपनी तरफ करके दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और अब चार सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और तीन फंदे का एक फंदा उल्टा बनाएंगे। धागे को पीछे लेकर जाएंगे और देखिए ये चार फंदे हम यहाँ सीधे बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे सीधे बनाएंगे। अब लास्ट में देखिए यहाँ आधी डिब्बी बनेगी। धागा अपनी तरफ करके चार फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। अब धागा अपनी तरफ लाएंगे और इन दो फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। हर सीधी सिलाई पर यहाँ पर आपने दो का एक करना है तो जाली से यहाँ पहले ही फंदा इसका बढ़ जाएगा। सिर्फ एक बार फंदे उल्टे होते हैं, एक बार सीधे। धागे को पीछे करेंगे, यहाँ जाली नहीं बनानी है, ऐसे ही फंदा सीधा बुन दीजिए और स्टिच को उल्टा बनाइए। तो इस डिजाइन की तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई को आप उल्टी साइड से उल्टा बुन दीजिए। तो मैं ये जहाँ पर जो बटन होल बनाया है यहाँ तक इसको बुन लेती हूँ। तो ये देखिए इसे मैंने यहाँ तक बुन लिया है। अब ये जो बटन होल बनाया है डबल जाली डाल के बनाया, तो फंदा हम पहले ही यहाँ पर इसका कम कर चुके हैं। तो इसमें से हम ऐसे बुन के और इस जाली को उतार देंगे और आगे के जो छह फंदे हैं इनको भी हम उल्टा बुन देंगे। जब हम दो बार धागा लपेट कर यहाँ जाली बनाते हैं तो जो बटन होल बनेगा वो थोड़ा सा बड़ा बन जाएगा। आप थोड़े बड़े साइज के बटन भी इसमें लगा सकती हैं।
अब चार सिलाइयों का डिजाइन है, चार सिलाइयाँ इसकी कंप्लीट हो गई। डिजाइन हमारा इसका एडजस्ट हो गया है, बस इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। जो बटन होल का मैंने गैप रखा है वो साढ़े तीन इंच रखा है, आप अपने हिसाब से वैसे कम ज़्यादा भी कर सकती हैं। तो देखिए पहले बटन होल से दूसरे बटन होल की जो दूरी है वो साढ़े तीन इंच है, तो आप तीन साढ़े तीन जितना करना चाहो उतना कर लीजिए। तो राइट पार्ट में डिजाइन इसका एडजस्ट हो गया है, बटन पट्टी बन गई है, बटन होल हो गए हैं। बटन होल भी आप इसके लेफ्ट या राइट किसी भी पार्ट में बना सकती हैं। तो चलिए अब इसका हम लेफ्ट वाला पार्ट बुन लेते हैं, क्योंकि राइट पार्ट में हमने पहले बटन पट्टी बनाई है और लास्ट में हाफ डिजाइन बुना है। लेकिन जब इसका लेफ्ट वाला आप पार्ट बुनेंगी तो पहले आपने हाफ डिजाइन बुनना है और लास्ट में इसकी बटन पट्टी आएगी। तो देखिए बिल्कुल सेम तरीके से आप यहाँ से हिसाब लगाइए। एक फंदा यहाँ पर उल्टा बुनेंगे जो कि हमारा स्टिच है। धागे को पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे क्योंकि आधी डिब्बी बनानी है तो दो का एक करेंगे। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे हम सीधे बुन देंगे। तो देखिए यहाँ दो का एक किया तो जाली से फंदा बढ़ा दिया, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर हम यहाँ पर एक जाली बना देंगे। और अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे हम सीधे बना देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। तीन फंदे का एक फंदा बनाएंगे और फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे हम सीधे बुन देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, धागे को अपनी तरफ करेंगे, लपेट कर एक जाली बना देंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक बना देंगे। फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए यहाँ लास्ट में आपके ग्यारह फंदे बच गए हैं, दस फंदे पट्टी के और एक फंदे पर यहाँ जाली आएगी। तो धागा अपनी तरफ रखेंगे और एक फंदे को सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ करके और दस फंदे बटन पट्टी के उल्टे बुन देंगे। तो इस तरीके से लेफ्ट वाले पार्ट में ये डिजाइन एडजस्ट हो गया है। दोनों पार्ट में सिर्फ अंतर इतना ही आया है कि एक में हमने पहले बटन पट्टी बनाई और एक में हमने पहले हाफ डिजाइन बुन के लास्ट में बटन पट्टी को बुना है। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर। उल्टी साइड से सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर भी डिजाइन की दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं, डिजाइन हमारा एडजस्ट हो गया है। तो इसकी दो सिलाइयाँ मैं और बुन के दिखा देती हूँ, क्योंकि ये चार ही सिलाइयों का डिजाइन है, इन्हीं को बार-बार रिपीट करना होता है। तो लेफ्ट वाले पार्ट में फिर से देखिए पहला फंदा स्टिच है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा इसका सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर पहले दो फंदे का हम एक फंदा ऐसे उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे लेकर जाएंगे। अब चार फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे और अब दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। यहाँ पर जो फंदा दो का एक करके कम किया वो जाली से वापस बढ़ गया, तो फंदे हमारे बराबर हो गए। धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, फिर धागा अपनी तरफ और बीच में यहाँ तीन का एक फंदा बनाएंगे, धागे को पीछे कर देंगे, फिर से चार सीधे, एक दो तीन और ये चार, धागा अपनी तरफ करके दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे। ये देखिएगा चार फंदे इस तरह से सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ, तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक बना देंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक दो तीन चार, फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे सीधे बना देंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, धागे को अपनी तरफ कीजिए और तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे, फिर धागा पीछे और चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार, धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये एक फंदा सीधा, और अब धागा अपनी तरफ करके ये दस फंदे बटन पट्टी के हम उल्टे उल्टे बुन लेंगे। तो इसके लेफ्ट और राइट दोनों ही पार्ट में बटन पट्टी के साथ हमारा डिजाइन एडजस्ट हो गया है।
अब आपको देखिए उल्टी साइड की जो सिलाई है वो तो उल्टी ही बुननी है। इस तरह से दोनों पार्ट में डिजाइन सेट हो गया है। इन्हीं चार चार सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करते जाएंगे और आपका इसी तरह से अब ये डिजाइन बनता चला जाएगा। जो बटन होल का आपने गैप रखना है वो तीन या साढ़े तीन इंच अपने हिसाब से रख सकती हैं। इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसमें फ्रंट वाली पॉकेट बुनना बताऊंगी। तो इसकी आपने जो यहाँ से यहाँ तक लेंथ बनानी है वो आठ से साढ़े आठ इंच बुन लेनी है। आठ साढ़े आठ इंच बुनने के बाद इसमें हम पॉकेट बनाएंगे। तो देखिए नाप भी हमने यहाँ से लेना है। तो ये एक साइड का पार्ट मेरा लगभग साढ़े आठ इंच बुन चुका है। तो इस वाले पार्ट को भी यहाँ तक बुन लेती हूँ। इसकी नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं पॉकेट बुनना बताऊंगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.